हेलो बच्चो कैसे हो आज हम प्रिप्रेशन आफ अल्कोहल पढ़ेंगे बहुत सारे मेथर्स है इसलिए क्लास को दो में डिवाइड करना होगा फर्स्ट में हम अलकाइल हैलाइड से बनाएंगे ग्रिग्नारी एजन्स अल्कोहल बनाएंगे और कर्बोनील काबार्ण की आफ रेक्ड़ेर्चन करेंगे डाक्याइड इंडायक्रिशन फिर ऑक्सीमर्कुरेशन दीमrina제न हाइडर दूस्ट उसिश्टयशक्य ए डिसकरेंगे तो चलो यह स्टार्ट करते हैं first method है from अलकायल हेलाइड अलकायल हेलाइड अलकायल हेलाइड को भी हम है लाइड लेते हैं CH3, CH2, CL अगर हम इसको एक्वस के वह से च्टीट करेंगे एक्वस तो यह सब्सिचूसन एक्शन देगा सब्सिचूसन एक्शन देगा और एक्वस बनेगा अगर एक्वस के वह से च्टीट करते हैं एक्वस के वह से तो इलिमिनेशन एक्शन देगा और यह बन जागा KCl प्लस H2O यह रियक्शन हाई टमप्रिचर पर होता है एलिमिनेशन एक्शन हाई टमप्रिचर पर होता है क्यों हाई टमप्रिचर होता है because it is endothermic और ये एक्जो थर्मिक है ये लो टम्प्रेचर पे होता है सर्फूसर डियक्शन क्लियर है अब नेश्ट स्टेप क्या है इसका ये तो ठीक है किसी को दिक्कत अगर है तो आप कॉमेंट बॉक्स में जा करके लिखोगे हम उसको देखेंगे हम उसका जवाब देखेंगे नेश्ट मेथद है फ्रॉम ग्रिगनार्ड डियेजन अब इससे आप लिखना लो लिख लिया नेश्ट मेथद है इसका एसन वन एसन टू मेकनीजम है जो सेपरेट वीडियो में है आप उसको देख लोगे वो खिलियर हो जागा आपका कि अलकायल हैलाइड से अलकोहल कैसे बनता है उसका मेकनीजम क्या है तो एसन वन एन एसन टू है सेपरेटली इसका वीडियो है आप मेरे चैनल पे जाओगे सेकेंड है फ्रोम ग्रिगंड डिये जेट कोई भी आप ग्रिग्नाड डिये जेन लो और अगर उसे फर्मलडी हाइड से टीट करोगे तो वन डिगरी अलकोहल बनेगा फर्मलरी हाइड के लबाद कोई भी अलडिहाइड हम लेएड तो तू डिगरी तो थ्री डिग्री अल्कोहल बनेगा, अगर कार्बन डैक्साइड लेते है तो फिर क्या बनेगा? कार्बागली केसिर बनेगा, तो हम फॉर्मल्डी हाइड लेते हैं और यह ग्रीग नार्ड रिएजेंट ले लिया क्या बन जाएगा यह वन डिग्री अल्कॉल बना और एमजी Xin मे on me 국경 में समझेंगे उस यह क्या होगा है यहां पर कोई भी इलバイल ग्रूप डालेंगे तो यह क्या हो जागा अगर सी एस ती डाला तो यहां पर क्या आ गया सी एस थिरी ठीक है यह सी एस थिरी आया मिस टू डिग्री अलकोहल बना यह वन डिग्री अलकोहल है किलियर है अगर हम यहां एसी टल्डी हाइड ले रहें तो फिर यह बनेगा और सी ओ एच शी एस थिरी एच यह टू डिग्री अलकोहल बना प्लस हाइड्रोक्सी मैनिस्यम ब्रूबाइड किलियर है अगर कि टूल लेंगे सी एस थिरी को आर से रिप्लेस कर दिया तो फिर यह आर हो जागा फिर यह ठी डिग्री अलकोहल बनेगा अगर हम कि टूल लेते हैं तो क्या बनेगा सी एस थिरी सी एस थिरी आर थ्री डिग्री अलकोह हैड्रोक्सी मैनिस्यम ब्रूबाइड क्लियर है अगर सी यूज करा तो यह बनेगा कार्बॉइलिक असिट जिसको यह डिसकस करने की जरूरत नहीं है एक नेक्स्ट है इथिलीन ऑक्साइड इथिलीन ऑक्साइड से अगर हम ग्रिग्नार्ड एजेंट को ट्रीट करेंगे तो क्या बनता है देखो डिग्नार्ड एजेंट यह हो गया हमारा इथिलीन ऑक्साइड क्लियर है तो इलेक्रों निग्टिविटी इसकी ज़्यादा है तो यह इधर शीप्ट होगा तो यह पॉजिटिव चार्ज आ गया इस पे तो यह यहां अटैक करेगा और यह यहां करेगा फिर उसकी हाइड् तो आर शीएच टू शीएच टू ओ एच प्लस हाइड्रोक्सी मेंगनेश्यम ब्रोमाइड यह चेन इलांगेशन प्रोसेस है दो शीएच टू जूड जा रहा है ठीक है तो इट इस वेरी इंपोर्टेंट रेक्शन इसका में के निजम देखते हैं पहले आप इसको लिखो फटा फट लिखा इड़ेज करते हैं मेकैनिजम फेरमल्डी हाइड लिके स्ट्ल्डी हाएड लिया यह ग्रिगनाड एडिएजेंट लिया यह क्या है और्गेडो मेटलिक कंपाउड ग्रिगनाड एजेंट इज एन और्गेडो मेटलिक कंपाउड और्गेडो मेटलिक कंपाउड उसको बोलते है जिसमें मेटल डाइरेक्टली और्गेडिक कंपाउड जिसमें मेटल डाइरेक जीतली कार्बन अटेप से अटेश्ड होता है जैसे टेट्राइथाईल लेड जिगनाड येजेंड डाइ सोडियम डाइथाईल कॉप लिथियम कोडेयाउस सिंथेसिस पर पढ़ा होगा कोडेयाउस डियजेंड क्या है लिथियम डाइए अलकाइल कॉपर वो भी है और्गनो इतोकसाईड और गेनो-मेटालिक कंपाउम नहीं है, क्योंकि वहां पर सोडियम अक्षीजिश सेटाइज हैं कारमन सेटाइज नहीं है ध्यानक हो गया तो यह तो मेटल है, यह ब्यूद्न है कि यह एक्रोपोजिटिव होगा, तो इस पर यह बोन्ड आयोनाइज होगा इस पे slightly positive charge होगा, इस पे slightly negative और यहाँ पे क्या होगा, यह पाई electron और सिग्मा electron, तो पाई bond loosely bonded होता है, तो यह electron आसानी से जो ज्यादा electron negative है उधर shift हो जाता है, या फिर hybridization में यही पाई electron ही एक जरसे दुस्रे जगा shift होता है, तो यह पाई electron इधर अगर shift होता है, तो यह इस पे charge होगा positive, positive charge होगा, तो यह क्या है, nucleophile है, तो यह nucleophile attack होगा, तो पहले, यह क्या है, nucleophile addition reaction है, it is an example of nucleophile addition reaction, पहले जो attack करता है, उसी से decide होता है, nucleophile है, तो nucleophile electrophilic, electrophile attack होगा है, तो electrophilic addition या substitution होगा है, तो यह क्या है, यह positive charge है, तो यह इस पे nucleophile attack कर रहा है, तो यह nucleophile addition reaction है, और यह कहाँ जागा, यह इस पे negative charge है, तो यह होगा है, CS3, C, O, M, G, B, R, और यहाँ, R आ गया, और यह H, clear है, अब इसकी hydrolysis करेंगे, होगा है, तो क्या होगा, यहां से, HOH, HOH, क्या है, फिबली आवनाइड होता है, इसका आवनाइजेशन constant कितना है, 10 day to the power minus 14, hydrogen ion की concentration और hydrogen ion की concentration को multiply हम करेंगे, तो आरा कितना, 10 day to the power minus 14, बहुत कम आवनाइड होता है, इसलिए अगर एक drop भी H-C डालेंगे, तो फिर आसानी से इसलिए औरो रेंगे, तो फिर प्लस और OH में सेलिए हो फिर यह कहा जागा, है, हले आपने आक मिविजा गाटने हैं, तो है, हमत्ये तो आवनाईफ़ ब्लस के तो होगा, हमारा प्रोक्त बन गया गा, और Mg-O-H-B-R क्लियर है? अगर यहाँ H रहता, तो यह फर्मल्ली हाइड होता तो यहाँ भी H रहता, यहाँ भी H रहता तो यह 1-degree alcohol बनता क्लियर है? अगर यहाँ H होता, तो यह AC tone होता की tone होता तो यहाँ H होता, तो यहाँ भी H होता तो फिर यहां भी, sorry, यहां अगर alkyl group रहता, suppose CH3 रहता, तो यह CH3 होता, ketone, फिर यहां भी CH3 होता, फिर यहां CH3 होता, तो यह 3 degree alcohol होता, तो दिसी दर mechanism of the formation of gignard agent से, हम alcohol कैसे बनाते हैं, उसका यह mechanism है, clear है, अगर इसके बदले में, अगर यूज कर लिया हमने, क्या यूज कर लिया, water, तो क्या हो जागा, यह alkyne दे देगा, gignard agent, water selection करके क्या बनाता है, RH, फिर, और हैड़ाक्सिमिनक्स चेंबरुमाइट, clear है, और अल्डी हाइड से, वर्डिडियल कोहल, अगर formaldehyde है तो, other than formaldehyde 2-degree alcohol, ketone, 3-degree alcohol, carbon dioxide, carbolicase, clear है, इसको लिखो पहले, इसकी limitations है, क्या क्या limitations है, ग्रिगिनार्ड रिएजेंट, जिस alkyl hyalide से बन रहा है, उस alkyl hyalide में कोई active group नहीं होना चाहिए, Limitations क्या है, पहला, alkyl hyalide, from which grignard reagent is formed, should not contain active functional group, like, OH group, NH2, COOH, COOR, etc., ठीक है, second में, carbonyl, compound, should not contain the functional group, like, OH, NH2, carbonic acid, etc., clear है, इसको लिखो फटा फट, फिर स्टार्ट करते हैं, third method, that is, reduction of carbonyl compound, इस्टार्ट करें, इस्टार्ट करें, इस्टार्ट करें, इस्टार्ट करें, इस्टार्ट करें, इस्टार्ट करें, तो कार्बोनील कमपाउंड, एल्डिहाइड हो, किटोन हो, एस्टर हो, कर्बोलिक एस्टिड हो, इसकी हम रिडक्शन करेंगे, तो एल्खोहल बनेगा, पहला है रिडक्टिव, कैटेलिटिक रिडक्शन, आप देखो, क्या है, इसको आप ठीट करो, नीकेल, हाइड्रोजन से, या फिर, प्लेटिनम, हाइड्रोजन से, या फिर, सोडियम, in the presence of, इथार, या फिर टीट करो, या फिर टीट करो, सोडियम, बोडो, हाइड्राइड, ने, बी, एच, फोर से, तो यह बनेगा, इथेनॉल, यह, रिडक्शन होगा, क्लियर है, अगर, की टोन की हम करते हैं, यह, वन डिग्री अलकोहल बनेगा, और, अगर, की टोन की हम करेंगे, सेम, कोई भी आप रिडिउसिंग इजन डालोगे, तो इट विल बी कनवर्टेड टु दा, किसमें कनवर्ट जागा, टू डिग्री अलकोहल में, सी एस्थ्री, यह, टू डिग्री अलकोहल होगा, क्लियर है, इसको लिखो आप, इस्टर लेते हैं, इस्टर के इडक्षर करते हैं, क्या बनेगा, सी एस्थ्री, सी एस्टू, सी ओ ओ, इटी, सी तू हफाइव, इटी, इसमें, एने बी-एच-फोर इसको इड्यूस नहीं करता है, ध्यान लखोगे आप, एने बी-एच-फोर नहीं करेगा, बाकि, एल-आई, एल-एच-फोर कर देगा, सोडियम, इन दे प्रजेंश ओफ, इथेनॉल, इटी, ओ-एच, सोडियम, तो एक तो कनवर्ट होगा, सी यह-फोर, सी यह-टू-एच, क्लास दू एच-फाइच, सी यह-टू-एच-टू-एच, incar हैं सी एच-टू-एच-फॉ एच, क्लियर है, ल हेने बी-एच-फोर, नो-अल्कोहल, क्लियर है यह सोडियम बोडो हाइड्राइड इसको रिड्यूस नहीं करता है यह क्या है कर्बोलिक एशिड है इसको अगर लीथियम एलुमीनियम हाइड्राइड से चीट करेंगे या फिर सोडियम इन परजेंस आफ एलकोहल तो यह एलकोहल में कर्बोलिक एशिड रिड्यूस हो जाएगा कार्बन नमबर सेम होगा इसको भी एने बी एच फोर नहीं करता है इसको भी नो एलकोहल क्लियर है लेकिन इने बी एच फोर की एक खास इसका गून है वो क्या है अगर कार्बोनिल कार्बन के अलफा बीटा पर अनस्राचुरेशन है तो उसको यह रिड्यूस नहीं करता है इसको लेक्वाब बाहले लेक्लिया लेक्विया कि आहिड्यु पर अनस्राइदेज क्या हैं सिलेक्टिव रिडक्षण और क्या हैं Un-saturated, carbonyl compound, carbonyl compound, CS3, CH, CH, beauty, Null, beauty null, यह क्या है, यह alpha, beta, unsaturated carbon है, carbonyl compound है, और दुसरी बात, यह conjugated भी है, नहीं, double bond, single bond, double bond, तो अगर हम ALH4, या फिर alcohol, sodium in the presence of alcohol treat करेंगे, तो यह reduce कर देगा, CH3, CH2, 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 OH, यह double bond को भी saturate कर दिया, और इसको अलकोहल में convert कर दिया, तो यह N-butanol, या फिर 1-butanol, या फिर butan-1-ol, clear है, 1-butanol, अगर इसको हम treat करते हैं, N-A-B-H-4 में, तो क्या बनेगा, यह alcohol में convert होगा, यह reduce नहीं होगा, selective reduction है, सबकी अपनी-पनी importance है, अगर किसमें एक गुन कम है, तो दूसरा गुन है, अगर एक अरबॉलिक एसिड को N-A-B-H-4 रिडिूस नहीं कर रहा है, तो यहां तो बहुत बड़ा काम कर रहा है, ठीक है, तो यह क्या होगा, अलफा-B-T-A-C-C-T-E-R, इसको reduce नहीं कर रहा है, तो selective reduction है, clear है, तो यह साड़ा का साड़ा, क्या पढ़ा हमने, अलकाइल हैलाइट से कैसे बनाएंगे, SN1, SN2, substitution reaction, अलकाइल हैट से अलकॉल बन गए, इसका mechanism separate वीडियो में है, आप उसको देखोगे, फिर grignard reagent से, grignard reagent से, अगर हम formally high से grignard reagent को treat करेंगे, उसके बाद उसकी further hydrolysis करेंगे, तो क्या बनेगा, 1 degree alcohol, अगर formally high के अलवा कोई भी LDH use करते है, तो क्या बनता है, 2 degree alcohol, अगर ketone यूज करेंगे, कोई भी, तो 3 degree alcohol, अगर CO2 यूज किया, तो कर्बोलिक अगर इथिलीन अकसाइड यूज किया, तो 1 degree alcohol, with 2 extra carbon atom, clear है, अब बचा, कर्बोनिल कर्बन, कर्बोनिल कंपाउंड, उससे क्या तो, reduction करेंगे, reduction कर दिया, catalytic hydrogenation करेंगे, hydrogen nickel से आप यूज करोगे, aldehyde और ketone, platinum hydrogen से करोगे, वो बन जाएगा, clear है, अब sodium hydrogen, sodium in the presence of alcohol, वो भी उसको reduce करेंगा, alcohol में, lithium aluminum hydride वो भी reduce करेंगा, NABH4 वो भी करेंगा reduce, ester को NABH4 reduce नहीं करेंगा, clear है, acid को NABH4 reduce नहीं करेंगा, NABH4 की क्या विश्यस्ता है, यह selective reducing agent है, यह aldehyde को, या ketone को, alcohol में convert करेंगा, लेकिन double bond conjugated है, उसको छेड़ छाड़ नहीं करेंगा, उसको reduce नहीं करेंगा, तो आज कहीं वीडियो रहा, इसको अगर कोई question है, तो आप जरूर डालोगे comment box में, और अगर पसंद आता है वीडियो तो like जरूर करो, thank you.